मैंने आप लोगों को एक्सरसाइज नंबर 11 दी थी और आज आप लोगों को एक्सरसाइज नंबर 11 का सॉल्यूशन सबसे पहले बताऊंगा कि मेरा क्या तरीका है एक्सरसाइज 11 को सॉल्व करने का, और फिर उसके बाद मैं आप लोगों के सॉल्यूशन को देखने के लिए एक्साइटेड तो हूँ ही, बट आप लोगों को शाउट आउट देने के लिए भी तैयार हूँ। चलते हैं कंप्यूटर स्क्रीन में एंड लेट्स गेट स्टार्टेड। तो यार इसको सॉल्व करने के लिए जो एक्सरसाइज 11 है हमारी, जिस-, जिसमें कि मुझे नोटिफिकेशन लेकर आना है, मैं एक नेचुरल सा प्रोसेस जो है वो यहाँ पर आपको करके दिखाऊंगा। क्योंकि मैं मैक में हूँ, मुझे पता है आप में से कई लोग विंडोज़ और लिनक्स में होंगे, तो आपको अपने ऑपरेटिंग सिस्टम के लिए लिखना है मैक, जैसे कि मैंने यहाँ पर लिखा मैक और मैं यहाँ पर लिखूँगा डिस्प्ले नोटिफिकेशन, ठीक है। अब आप लोग यहाँ पर देखो डिस्प्ले नोटिफिकेशन के लिए मुझे एक पेज मिला, ठीक है, और इसका जो कोड है वो मुझे यहाँ पर, अ, जो है मिल गया। अब मैं देखता हूँ कि ये चीज़ काम करती है कि नहीं करती है। अब ये कह रहे हैं कि यार देखो ये इस, इस कोड से नोटिफिकेशन शो होती है, लेकिन आप ये वाला कोड चलाओगे तो शो होगी। एंड यहाँ पर इन्होंने बहुत सारे इसके वेरिए-, वेरिएशंस दे रखे हैं, ठीक है। तो मैं ये वाला देखता हूँ execute after long running, uh, program. तो मैं इसको यहाँ पर कॉपी करता हूँ अभी और यहाँ पर ले जाके पेस्ट कर देता हूँ। तो आप देखो जैसे मैं इसको पेस्ट करूँगा और यहाँ पर ये कह रहा है कि डिस्प्ले अलर्ट किया जाएगा, तो मैं काम करता हूँ यहाँ पर लिखने वाला हूँ डिस्प्ले अलर्ट और यहाँ पर ड्रिंक वाटर, और मैं यहाँ पर लिखूँगा हे हैरी ड्रिंक वाटर, ठीक है। और यहाँ पर से भी यही करूँगा मैं, मैं कहूँगा hey Harry drink water,
Hey Harry, drink water.
ठीक है। तो इसने हे हैरी ड्रिंक वाटर करके ये मुझे दिखा दिया। तो मुझे यही चाहिए कि ड्रिंक वाटर नोटिफिकेशन के थ्रू रिमाइंड करे मुझे। अब मैं करूँगा कैसे इस चीज़ को, अब आप में से कई लोग सोचोगे कैसे किया जाएगा इसको। तो मैं ना यहाँ पर ना योजना बना लूँगा, इनफैक्ट प्रोग्राम बना लूँगा, ठीक है। तो यहाँ पर, यहाँ पर मैं लिखूँगा इंपोर्ट ओ एस और यहाँ पर मैं लिखूँगा ओ एस डॉट सिस्टम और मुझे ये चीज़ जो है चला देनी है, सिंपल, ठीक है। तो ये ज़रा स्लीप टू हटाऊँगा यहाँ से और मैं कहूँगा ये क्या हो रहा है यहाँ पर, ये कह रहा है कि इनवैलिड सिंटैक्स। हाँ, इनवैलिड सिंटैक्स इसलिए बोल रहा है क्योंकि यहाँ पर मैंने क्या किया है ना कि ये जो डबल कोट्स है ना इसको मुझे यहाँ पर, अ, एस्केप करना होगा। तो मैं काम करता हूँ यहाँ पर जल्दी से इसको हटाता हूँ यहाँ से। मैं यहाँ पर लिखता हूँ कमांड इज़ इक्वल टू, और जो मेरा कमांड होगा मैं एक काम करता हूँ ट्रिपल कोट्स इस्तेमाल करता हूँ और इसमें ये ऐसे कर देता हूँ, और मेरे हिसाब से ये अभी बिल्कुल सही है। क्या मैं ऐसे एफ स्ट्रिंग बना सकता हूँ? I guess बना सकता हूँ, बट लेट मी चेक। मैं यहाँ पर लिखूँगा सी, ठीक है। या फिर एक काम करते हैं यार, एफ स्ट्रिंग बनाने की हमें ज़रूरत ही नहीं है। हम यहाँ पर लिखेंगे O S dot system command, let's see कि ये प्रोग्राम काम करता है कि नहीं करता है। तो यहाँ पर मैं क्या करूँगा, Python 3 लिखूँगा और यहाँ पर इसको पेस्ट करूँगा। ये कह रहा है अनटर्मिनेटेड स्ट्रिंग लिटरल। मैं देखता हूँ यहाँ पर क्या दिक्कत है। मैंने यहाँ पर इसे कॉपी किया और यहाँ पर जब मैं इसको पेस्ट करूँगा तो ये यहाँ पर कह रहा है टर्मिनेटेड स्ट्रिंग लिटरल, ये क्या हो रहा है? Let me see what's wrong. तो मैंने यहाँ पर ये लिखा, शायद एक एक्स्ट्रा ये लग गया है इसमें, if I am not wrong. देखता हूँ यार, मैं देखता हूँ यहाँ पर क्या चल रहा है। Let me सी, और मैं यहाँ पर पेस्ट करके इस बार देखता हूँ और ये कह रहा है you have while looking for matching ये। तो यार थोड़ा सा ना यहाँ पर मुझे दिक्कत हो रही है इसको चलाने में। तो चलो यार मैं ना इसको चलाने के लिए एक बार और ट्राई मारता हूँ। तो मैंने यहाँ पर लिखा डिस्प्ले अलर्ट हेलो वर्ल्ड, ठीक है, और ये सिंगल कोट से ही मैं इसको बंद करूँगा, डिस्प्ले अलर्ट हेलो वर्ल्ड। मैं काम करता हूँ यार कि अभी ना यहाँ पर मैं कंट्रोल सी करके एग्जिट चला देता हूँ और इसके बाद ये था मेरा प्रोग्राम ओ एस स्क्रिप्ट वाला, इसको मैं कॉपी कर लेता हूँ और यहाँ पर मैं इसको पेस्ट करूँगा दोबारा से। तो ये प्रोग्राम था मेरा, ठीक है। तो मैंने करना क्या है, इसको यहाँ पर चलाना है। तो मैं काम करूँगा कि इनको ना एस्केप कर लूँगा बैक बैक स्लैश लगा के, ठीक है। ये लगाया बैक स्लैश, ये लगाया बैक स्लैश, ये लगाया बैक स्लैश, ये लगाया बैक स्लैश, ये लगाया मैंने बैक स्लैश, ये लगाया बैक स्लैश और ये लगाया बैक स्लैश, ये लगाया बैक स्लैश, और अब मैं यहाँ पर डबल कोट लगाऊंगा, यहाँ डबल कोट लगाऊंगा and this should be fine, ठीक है। तो इसे कॉपी करता हूँ एंड एक और अटैम्प्ट यहाँ पर मेरा Python की सहायता से इसको एग्जीक्यूट करने का। तो कमांड is equal to चल गया, Awesome यार, मज़ा आ गया, चल गया, ठीक है।
Hey Harry, drink water.
तो ये चल गया इस तरह से। तो मैंने क्या किया, एस्केप सीक्वेंस कैरेक्टर्स का यूज़ करके इसको एस्केप कर दिया। अब मुझे करना क्या है, सिंपली यहाँ पर कहना है इंपोर्ट टाइम। वैसे तो आप लोग शेड्यूलर का इस्तेमाल कर सकते हो, विंडोज़ में टास्क शेड्यूलर होता है, आप उसको देख सकते हो, विंडोज़ टास्क शेड्यूलर, क्योंकि बहुत सारे लोग विंडोज़ में, मैं इसलिए बता रहा हूँ। तो ये ऑटोमेटेड टास्क आप टास्क शेड्यूलर से बना सकते हो, हर घंटे आप चला सकते हो। यहाँ पर देखो कैसे करना है, यहाँ पर दिया हुआ है क्रिएट बेसिक टास्क करके कब कब रिपीट करना है, ट्रिगर क्या है उसका, देखो daily, weekly, monthly, one time, ठीक है। ये ये सब आप यहाँ पर जो टास्क ट्रिगर है वो लगा के अपना Python प्रोग्राम उसको दिखा सकते हो। लेकिन अभी के लिए हम क्या करने वाले हैं, एक अप्रोच का इस्तेमाल करेंगे जो कि क्या करेगा, इसको वाइल ट्रू के अंदर मैं क्या करूँगा कि इसको चलाऊंगा और फिर मैं टाइम डॉट स्लीप कर दूंगा फॉर वन आवर। वन आवर कितने सेकंड्स होते हैं, वन आवर होते हैं छत्तीस सौ सेकेंड्स, ठीक है। वन आवर छत्तीस सौ सेकेंड्स होते हैं, वन मिनट जो होता है वो सिक्सटी सेकेंड्स होता है, ठीक है। तो मैं काम करता हूँ कि यहाँ पर हर दस सेकेंड में इसको चलाने का प्रोग्राम लिख देता हूँ। तो यहाँ पर आ, मैं यहाँ पर लिख देता हूँ repeat interval is equal to, मैं यहाँ पर टेन लिख देता हूँ, यहाँ पर मैं लिख देता हूँ कि रिपीट फ्रीक्वेंसी इन सेकेंड्स, ठीक है। तो मैं यहाँ पर देखो लिख दूंगा इसको कुछ इस तरह से कि while true time dot sleep, और यहाँ पर मैं लिख दूंगा रिपीट इंटरवल, ठीक है। तो अभी मैं इसको अगर कॉपी करूँ ना प्रोग्राम को और उसके बाद यहाँ पर चलाऊँ, तो आप देखो यहाँ पर मैं जैसे इसको एंटर मारूंगा, शिफ्ट एंटर मारूँ, ये इसने एक बार हे हैरी ड्रिंक वाटर कर दिया, ओके किया मैंने, ठीक है।
Hey Harry, drink water.
अभी क्या करेगा यहाँ पर कि दस सेकंड बाद दोबारा मुझसे ये चीज़ बोलेगा, दस सेकंड तो हो गए, इसने फिर से बोला।
Hey Harry, drink water.
अब ऑब्वियसली मैं हर दस सेकंड में इससे नहीं बुलवाऊंगा, जस्ट मैं आपको डेमो दिखाना चाहता था जब तक मैं इस प्रोग्राम को ख़त्म नहीं कर देता। आ, मैंने कंट्रोल सी कर दिया, इसको भी बंद कर देता हूँ मैं, टर्मिनेट। तो ये क्या करेगा, हर दस सेकंड में, ऑब्वियसली मैं इसको दस सेकंड नहीं, मैं इसको छत्तीस सौ सेकंड बनाऊंगा ताकि ये हर घंटे मुझे बताए, ठीक है। बट मैं दोबारा बता रहा हूँ आपको, वाइल ट्रू का इस्तेमाल मत करना, क्रॉन जॉब्स का इस्तेमाल करना या फिर टास्क शेड्यूलर का इस्तेमाल करना, ठीक है, विंडोज़ में। अब यहाँ पर हम क्या करेंगे, ये देखेंगे कि किस किस ने इसको सॉल्व किया हुआ है। तो मैं तो मैंने यहाँ पर जो एक्सरसाइज इलेवन थी मैं उसके कवर पेज पर आ चुका हूँ और यहाँ पर बहुत सारे लोगों ने जो है इसको सॉल्व किया है और मैं उन सभी को शाउट आउट देने वाला हूँ। आप यहाँ पर देख सकते हो, आ, मैं ज़रा स्क्रॉल कर रहा हूँ नीचे, 135 लोगों ने जो है इसको सॉल्व किया है। तो मैं कोशिश करूँगा सबको शाउट आउट दूँ। एम फैज़ान थ्री को एक big shout out, Suryansh Kumar को शाउट आउट, एम रेहान को शाउट आउट, एम जोहन को शाउट आउट, धीरज कुमार को शाउट आउट, मुमताज़ 99 को शाउट आउट, उसी के साथ साथ हिमांशु कुमार को शाउट आउट, कोड विद प्रवार को शाउट आउट और आई स्वातिक मिश्रा को शाउट आउट, श्री श्रीद मल्टी को शाउट आउट, शौर्य कोडर को शाउट आउट। और मैं यहाँ पर जो है सबकी Repl देखने वाला हूँ, आप टेंशन मत लेना। बस इसी तरह ग्रो करते रहो यार। ये हमारी आखिरी एक्सरसाइज थी इस कोर्स की, तो हाँ इसके बाद अब एक्सरसाइज नहीं आएगी Python की इस कोर्स में, हंड्रेड डेज ऑफ कोड वाले कोर्स में। तो हाँ थोड़ा सा मुझे ऐसा हिट हो रहा है कि यार एक्सरसाइज अब ये आखिरी है, ठीक है, लास्ट एक्सरसाइज, ठीक है। तो बट अगेन यार, ठीक है, अच्छा भी लग रहा है कि यार हम कंटिन्यूसली मैंने इसको जो है कंप्लीट कर पाया, ठीक है। तो यहाँ पर अगर मैं आप लोगों को दिखाऊं एम फैज़ान की Repl, तो आप यहाँ पर देख सकते हो कि इन्होंने काफ़ी बढ़िया डिटेल बना रखी है। इन्होंने यहाँ पर जी I dot repo का इस्तेमाल किया हुआ है और ये शायद विंडोज़ के लिए उन्होंने बनाया है, नहीं, नहीं काली लिनक्स के लिए बनाया है यार। इन्होंने कहा है कि it is it will work only for Kali Linux. वाह भाई क्या बात है फैज़ान भाई। मेरे पास अभी काली लिनक्स नहीं है, मैं इसको चेक नहीं कर सकता, बट किसी के पास हो तो चेक करो और फैज़ान भाई को दो यार फीडबैक, ठीक है। फिर इसके बाद सूर्यांश कुमार की Repl, इन्होंने क्या किया है, विंडोज़ के लिए बनाया किसी रन इन विंडोज़ ओनली। तो ये देखो विंडोज़ ओनली है ये सूर्यांश कुमार की, बट मुझे दिख नहीं रही है बिल्कुल भी यार, पता नहीं ऐसा क्यों हो रहा है, थोड़ा लोड होने में टाइम ले रहा है। बट सूर्यांश कुमार को बिग शाउट आउट, इतनी देर में मैं और लोगों को भी शाउट आउट दे दूंगा, मैं सबकी Repl देख लूँगा टाइम से। और एक बार सूर्यांश कुमार की Repl को और देखकर हम इस वीडियो को ख़त्म करेंगे। अगर आप लोगों ने अभी तक Playlist एक्सेस नहीं करी है इस कोर्स की, तो इसको ज़रूर एक्सेस कर लेना और ना एक फीडबैक दे देना पहले वीडियो में जाके कि ये कोर्स कैसा है। अब ये कह रहा है set the hours after which you want to drink water, तो मैं अगर वन करूँ कि एक घंटे बाद मैं पानी पीना चाहता हूँ, तो यहाँ पर ये शायद शेड्यूल हो चुका है, ठीक है। और इसका कोड देखने के लिए शायद मुझे फोक करना पड़ेगा।
और यहाँ पर मैं इसका कोड क्या देख सकता हूँ बिना फोक करे? हाँ देख सकता हूँ। ये देखो यहाँ पर इन्होंने लिखा हुआ है फ्रॉम प्लायर इंपोर्ट नोटिफिकेशन। मैंने भी प्लायर का इस्तेमाल किया हुआ है कई बार अपनी लाइफ में विंडोज़ पर नोटिफिकेशन देने के लिए, काफ़ी बढ़िया ये जो है आ, काम देता है। सो आई होप कि आप लोग को मज़ा आ रहा है इस कोर्स में। आ, अभी के लिए इस वीडियो में इतना ही guys. Thank you so much guys for watching this video and I will see you next time.